Opning Voting Trend guys निकल के सामने आ चुका है, कौन कितने नंबर पे है। टोटल सात लोग नॉमिनेटेड हुए हैं, लेकिन यहाँ पर जो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है जिसमें विवियन, रजत और करणवीर, ये लोग इस बार बच गए हैं। लेकिन कौन कितने नंबर पे है, चलिए गाइस मेरे पास जो अपडेट है वो निकल के सामने आ चुकी है। जी हाँ, चलिए मैं आपको बताता हूं कि यहाँ से सात से लेकर नंबर एक तक भैया किसने यहाँ पर सबसे ज़्यादा वोटिंग ली है। अब तक रात वोटिंग लाइन ओपन होती है, उसके बाद अब तक यहाँ पर किसने कितनी वोटिंग ली है। नंबर सात की बात करें तो आरफीन खान, जी हाँ नंबर सात पे आरफीन खान जिसको सबसे कम वोट मिल रहे हैं और कहीं ना कहीं रिस्क में आरफीन खान लग रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है कुछ ना कुछ चेंज होगा, वो मैं आपको आगे बताता हूँ कि भैया क्या चेंज होगा। आरफीन खान सबसे कम वोटिंग ले रहे हैं, लेकिन कुछ ना कुछ कंटेंट वो दे देते हैं। कभी-कभी लड़ाई झगड़े होते तो अविनाश को बोलते हुए नजर आते हैं, तो मेकर्स चाहेंगे कि अभी एक दो हफ्ते तो उनको और रखने की कोशिश करेंगे करेंगे क्योंकि उनसे ज़्यादा डिजर्व करते जाना वो अभी घर में बैठे हैं, है ना। नंबर छः की बात करें तो शहजादा, शहजादा भी घर में कुछ भी नहीं कर रहा। मतलब शहजादा को आप देखते हो कि वो जिम विम के ऐप्स दिखाता हुआ नज़र आता है, या फिर वो कहीं ना कहीं नज़र आता है जब कोई ऐसी बात हो जाती है, मुद्दा हो जाता है, तब वो थोड़ा सा चिल्लाता है पूरे एपिसोड में, उसके बाद वो गायब नज़र आता है। तो कहीं ना कहीं शहजादा धामी है वो नंबर छः पे है, तो उसको भी मतलब बहुत कम वोटिंग हो रही है, ये भी रिस्क में है। नंबर पाँच की बात करें तो एलिस, जी हाँ एलिस कौशिक है वो नंबर पाँच पे है। एलिस कल करणवीर से जाकर पूछती है कि भैया तुमने मुझे गाली दी, तुमने मुझे चूतिया बोला, इस तरह की चीज़ें हैं वो बोलती हुई नज़र आती है। आपको अगर समझ ना आई तो एक बीसी भी गाली दी थी करणवीर ने, जो कि मेरे हिसाब से रॉन्ग है। तो क्योंकि अगर सामने वाला अगर आपको दे रहा है, अगर आप विनर क्वालिटी रखते हो तो भैया तब दो आप गाली, लेकिन आप बिना मतलब किसी को ऐसे दे रहे हो तो वो कहीं ना कहीं रॉन्ग जाती है और ये करणवीर के लिए सही चीज़ नहीं लगी है। लेकिन एलिस है वो नंबर पाँच पे है। जनता है वो ये जनता भी पूछना चाहती है कि भैया अविनाश के पीछे क्या है, तुम अपना खुद का गेम खेलो ना। लेकिन अभी एलिस उस चीज़ को करते हुए भी नज़र आ रही है। कल कहीं ना कहीं वो खुद जाकर बोलती है कि भाई तुमने गाली दी है कि नहीं। तो यहाँ पर नंबर पाँच पे एलिस है। नंबर चार की बात करें तो शिल्पा शिरोडकर, जी हाँ शिल्पा शिरोडकर का गेम तो कुछ नहीं है, लेकिन ठीक है करणवीर और विवियन में गेम फंसा हुआ है कि भैया करणवीर को भी उतना समझा देना, विवियन के पास जाना, फिर वो चीज़ें क्लियर करने के भैया अविनाश की तुम क्लास क्यों नहीं लगा रहे हो, अविनाश के साथ तुम उसको क्यों नहीं बोलते हो, तुम उसके दोस्त हो, तुम उसको बोलो ना, थोड़ा समझाओ ना, अविनाश ऐसे कैसे कर सकता है, अविनाश मेरी इज्जत क्यों नहीं करता। तो मतलब अभी जो शिल्पा जी है वो इन्हीं चीज़ों में है, लेकिन शायद अभी वो आगे आ सकती हैं। नंबर तीन की बात करें, दो की बात करें और वन की बात करें तो नंबर तीन पे ईशा, जी हाँ ईशा है वो नंबर तीन पे है। ईशा मतलब अब अच्छी खासी खेल रही है, लेकिन वही बात है कि इन दोनों का जो बेस है ना वो अविनाश है, और अविनाश अगर अलग होता है तो भैया इनका क्या बनेगा, ये अब सोचने वाली बात है कि भैया ये खुद का कुछ नहीं रख रही हैं, अविनाश के सहारे ही चल रही है एलिस और ईशा। लेकिन देखते हैं ईशा शायद अलग से कर सकती है, मेरे हिसाब से उसके अंदर वो पोटेंशियल दिखता है। अब कब तक वो नज़र आएगा वो देखना होगा, क्योंकि मुझे नहीं लग रहा है कि पूरे सीजन में ये ईशा है वो अविनाश से अलग होने वाली है। तो ईशा नंबर तीन पे है, जनता अच्छा खासा वोट कर रही है लड़की को। नंबर दो और वन की बात करें तो नंबर दो पे श्रुतिका, जी हाँ श्रुतिका अर्जुन है, अच्छी खासी वोटिंग ले रही है ये लड़की भाई साहब। ये तमिलनाडु से आई है, तमिलनाडु के लोग सपोर्ट तो कर रहे हैं, लेकिन पूरे इंडिया से भी अब लोग इसे सपोर्ट करने लगे हैं। उनको लगता है कि भैया श्रुतिका है वो सही पॉइंट पे बोलती है और लड़ती भी है और कहीं ना कहीं झगड़े भी करती है। कल विवियन बोल रहा था कि भैया जब झगड़े होते हैं, जब ऐसी चीज़ें होती है, तब इसको हिंदी अच्छे से बोलने आ जाती है, लेकिन जब झगड़े नहीं होते हैं तब ये बड़े इंटरटेनमेंट तरीके में हिंदी नहीं, हिंदी नहीं बोल पाती। ये क्या सीन है? मुझे लगता है एक्टिंग कर रहे हैं ये, कहीं ना कहीं रजत भी बोलता है और विवियन भी बोलता है। लेकिन आप क्या बोलोगे, आप बताइए क्या सच में वो एक्टिंग कर रही है? और इसी बात पर गाइस मैं एक और चीज़ बता दूं आपको, आप मुझे Instagram पे फॉलो कर ले, ये रहा हमारा Instagram, कौन सबसे पहले बाहर होता है मैं सबसे पहले आपको यहीं पर ही बताऊंगा। तो जल्दी से गाइस आपने मुझे फॉलो कर लेना है, सब्सक्राइब कर लेना है ताकि आपको अपडेट मिलती रहे जाकर Instagram पे, ठीक है, फॉलो कर ले। अभी नंबर वन की बात करें तो अविनाश, जी हाँ अविनाश मिश्रा है नंबर वन पे है, सबसे ज़्यादा वोटिंग वो बंदा ले रहा है। चाहे मैं आपको बोला कि नाम होना चाहिए, बदनाम होकर हो या फिर कुछ अच्छा करके हो, है ना, या फिर नाम होकर हो, नाम होना चाहिए, क्योंकि नाम अभी अविनाश का चल रहा है बिग बॉस में, पूरे एपिसोड दिखता रहता है, किसी न किसी के साथ पंगे रहते हैं, ज़्यादा करणवीर, यहाँ पर श्रुतिका ये और बाकी छोटे मोटे जो है उनके साथ पंगे रहते हैं यहाँ पर अविनाश के। और कहीं ना कहीं अविनाश नंबर वन पे बने हुए हैं, सबसे ज़्यादा वोटिंग है। वोटिंग ट्रेंड जब ओपन हुआ है तो भैया सबसे ज़्यादा वोटिंग लाइन जैसे ओपन हुई तो सबसे ज़्यादा वोटिंग है वो अविनाश को हुई है। तो आप गाइस क्या बोलोगे कमेंट बॉक्स में बताएं। मैं आपको फिर से बता दूं, ये रहा हमारा Instagram, अभी जाकर फॉलो कर ले, वहां पर मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा कि भैया किसे बाहर किया गया है। मिलते हैं कुछ ही देर में।